बेचारे बच्चे पास आउट होते हैं डिप्लोमा से या बीटेक से, फ्रेशर बच्चे साइट पे जाते हैं और दिक्कतें स्टार्ट हो जाती हैं, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आती हैं। दिक्कतें स्टार्ट होती हैं पहले ड्राइंग रीडिंग में, ड्राइंग रीडिंग करना स्टार्ट कर लेते तो एग्जीक्यूट करने में हो जाती हैं। तो मैं बात कर रहा हूँ जैसे वो आ, steel binding रहता है, बीम का जब steel बांधा जा रहा होता है तो उसी दौरान अगर ध्यान दिया नहीं जाए, अगर मतलब चेक नहीं किया तो गलती हो जाती है, पूरा बीम खोलना पड़ सकता है।
Guys welcome to own channel civil engineering Sharma ji. तो आज का वीडियो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, आपको देख के आइडिया हो गया होगा कि आज हमारा autolevel या सर्वे पे वीडियो रहने वाला है। तो आज मैं autolevel का आपको बेसिक बताऊंगा, कैसे हम इसको लेवल करते हैं, कैसे हम इसके लेवलिंग करते हैं और कुछ बेसिक चीज़ें भी मैं इसके आपको
या जब autolevel, जब लेवल चेक किया जाता है और अगर आपने जो आपका autolevel है, डंपी लेवल है, प्रॉपर से लेवल नहीं किया या लेवल देखने में दिक्कत आ गई तो वहाँ गड़बड़ हो जाती है। तो गड़बड़ छोटी सी, मतलब छोटी सी मिस्टेक होती है और उसका खर्चा कितना हो जाता है, लाखों में गड़बड़ हो जाती है, वो तोड़ने में, उसको सही करने में, और बहुत दिक्कत रहती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको steel बाइंडिंग दिखाऊंगा, बीम का एक क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी होती है, कैसे की जाती हैं वो बताऊंगा। फिर मैं बताऊंगा autolevel से लेवल कैसे करते हैं, वो सब चीज़ें चेक कर कैसे करते हैं वो बताऊंगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना, काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो रहेगी और प्रैक्टिकल नॉलेज रहेगा, साइट पे ले जाऊंगा। लेकिन उससे पहले एक अपडेट मैं आपको दे देता हूं, जो बच्चे आ, सीखना चाहते हैं घर पे बैठ के का मतलब अलग-अलग स्किल्स, तो एक इंस्टीट्यूट के बारे में बताऊंगा, उसकी डिटेल दे देता हूं, उसके बाद हमारा जो प्रैक्टिकल टॉपिक है उसको कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे पहले हार्दिक शुभकामनाएं किसकी, आपको सामने पिक दिख रही है, उसको कमेंट करना जिसकी हार्दिक शुभकामनाएं हम दे रहे हैं, CMTI दे रहा है। तो कौन सा फेस्टिवल आने वाला है उसका सबको हार्दिक शुभकामनाएं करते हैं। और फेस्टिवल जब आता है तो CMTI आपके लिए कुछ ना कुछ ले आता है, offer के साथ ले आता है। तो अभी जो बच्चे सीखना चाहते हैं घर पे बैठ के बिल्डिंग इंजीनियर के बारे में, इंटीरियर डिजाइनिंग के बारे में, फॉर्म वर्क के बारे में, कोई इंटर्नशिप के या वेयर हाउस के बारे में, तो वो रेडी हो जाओ। एक अच्छे प्राइस में कौन सिखाएगा आपको, सिर्फ CMTI इंस्टीट्यूट सिखाता है। तो उसके लिए कूपन कोड यूज करना UGADI, UGADI जब कूपन कोड यूज करोगे तो कोई भी कोर्स आपको सिर्फ 599 में मिल जाएगा। कितने में? 599 में, और वो सिर्फ 99 रुपए में भी मिल सकते हैं आपको। कैसे? वो आपको मिलेगा जो आपने क्रेडिट पॉइंट कमाए होते हैं। क्रेडिट पॉइंट्स कैसे मिलती हैं आपको CMTI ऐप में? जब ऐप किसी दूसरे के साथ आप शेयर करते हो तो आपको क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं। 500 क्रेडिट पॉइंट एक कोर्स में यूज कर सकते हो। तो उसके थ्रू आप जो 599 का कोर्स आप सिर्फ 99 में मिलेगा। एक्चुअल प्राइस उस कोर्स का 3000 रहता है और लिमिटेड टाइम के लिए offer है, जल्दी जाके अप्लाई कर लेना, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। ऐप को डाउनलोड कर लो, 4.9 की रेटिंग है, काफ़ी चीज़ें वहाँ मिलती रहती हैं, जॉब अपडेट, कंस्ट्रक्शन की न्यूज़, फ्री कोर्सेज भी रहते हैं और offer जो रहते हैं वो भी रहते हैं। बच्चों के साथ शेयर करोगे क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं, जैसे आप सामने देख रहे हो। आप 500 क्रेडिट पॉइंट एक जगह यूज़ कर सकते हो और एक बार आप बच्चों को यूज़ सेंड करोगे 200 क्रेडिट पॉइंट मिलते हैं। अपने फ्रेंड्स को यूज़ सेंड कर लो यार, दो फ्रेंड्स को 400 हो गए, तीसरे को करोगे 600 हो जाएंगे, उसमें से 500 लगाओ, कोई भी कोर्स 99 में ले लो और सीखो, आगे बढ़ो। और इनका जो सी CMTI का यूट्यूब चैनल है, वहाँ पे जो भी बच्चों की जॉब लगती है या कोर्स के रिव्यूज़ हैं वो आपको वहाँ मिल जाएगा, वो जाके भी देखो, वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा।
हर एक बच्चे का feedback लेना ज़रूरी होता है, वो CMTI ने लिया है और उसी से आपको हेल्प मिलेगी कि कोर्स और इंस्टीट्यूट कैसा है। आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, कुछ ऐसा सर्टिफिकेट मिलेगा, वैलिड आईएसओ सर्टिफिकेट रहेगा और ये हर जगह यूज़ आएगा, आपके कॉलेजेस में, आपके इंटरव्यू में, हर जगह काम आएगा। तो एक इनकी जो फील्ड ट्रेनिंग रहती है आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो, ऑफलाइन, ऑनलाइन, रिकॉर्डेड, लाइव, हर तरीके की ट्रेनिंग है। तो आपको सीखना है तो आपको ये सब चीज़ें एफर्ट थोड़े करने पड़ेंगे। ड्रीम वो नहीं होता कि आप जो कब देखते हो, सोते हुए, स्लीप में देखते हो। आपको ड्रीम वो होता है जो आपको सोने नहीं दे। अगर आपको जॉब चाहिए तो मतलब स्ट्रेस लेके मत बैठो, सोए मत रहो कि यार जॉब नहीं मिल रही, उसके लिए काम करो, उसके लिए स्किल गेन करो। वो आपकी हेल्प CMTI कर रहा है, एक अच्छे प्राइस में आपको दे रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जल्दी जाके अप्लाई कर लो। तो अब आते हैं टॉपिक पे। हमारा पहले Autolevel का समझा लेता हूँ, फिर जो रिंग के टाइम आपको क्या देना देना है वो समझाऊंगा। देखो, Autolevel को फिक्स करना सबसे पहले आना चाहिए, स्टाफ रीडिंग करना आना चाहिए। बाकी दिक्कत प्रॉब्लम कहाँ आती है वो मैं समझाता हूँ आपको।
तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये आप सामने ट्राइपॉड स्टैंड देख रहे हो, इसको फिक्स कर लिया। उसके बाद मशीन को सेट करके नीचे स्क्रू होते हैं, तीन स्क्रू, तो उनकी हेल्प से जो आप सामने बबल देख रहे हो, इस बबल को हमें सेट करना होता है। ये नीचे जो स्क्रू है, और हमेशा दो स्क्रू को की हेल्प से पहले उसको स्क्रू के बीच में लाओ, ये ट्रिक है। फिर उसके बाद दूसरा जो तीसरा स्क्रू होता है उसके साथ उसको सेट कर दो, मतलब ये इससे जल्दी आपका सेट हो जाएगा। बाकी आप पे है, आप ट्राइपॉड स्टैंड को ऊपर नीचे करके भी सेट कर सकते हो। तो एक, एक बार जब ये बबल सेट हो जाए तो हमारी मशीन वो सेट हो गई उसी लेवल पे। उस लेवल से हम जो भी बाकी लेवल रेफरेंस लेवल होंगे वहाँ से हम सर्वे करेंगे। तो ये हमने ले लिया, ये हमारा एक रेफरेंस लेवल है। इधर से हमने एक रीडिंग ले ली, कोई भी रीडिंग ले ली, उसको आपको क्या करना है, आपको अगर डाउन में जाना है, मतलब इसमें क्या रहता है, जैसे आपने एक रेफरेंस टोटल बेंचमार्क या एक रेफरेंस पॉइंट पकड़ लो, वो ले लिया, तो उसके बाद आपको अगर मैं एग्जांपल लेता हूँ एक, आपको समझ नहीं आएगा ऐसे, आप वीडियो देखते जाओ। हमने एक हमारा एक रेफरेंस पॉइंट है, हमने एक total session autolevel set कर दिया, वहाँ रेफरेंस पॉइंट पे हमारी रीडिंग आई हज़ार। वो मैं आपको आगे स्टॉप पढ़ना भी सिखाऊंगा कैसे हज़ार आई। हमारी आई रीडिंग थाउजेंड। और फिर हमें क्या करना है, हमें एक्सकवेशन करानी है, जो हमारा ग्राउंड लेवल है उधर से 1500 mm डाउन जाना है हमें, ठीक है। तो अभी रेफरेंस लेवल जो है उसके रेफरेंस लेवल से हमें 1500 डाउन जाना है। तो अभी हम रीडिंग कैसे देखेंगे, तो उसको देखने के लिए आपको क्या करना होता है, जो हज़ार होगा, जो आपका फर्स्ट पॉइंट आया होगा, हज़ार प्लस पंद्रह सौ एम एम, तो हमारा हो गया पच्चीस सौ एम एम। तो हमें स्टाफ पे रीडिंग क्या देखनी है, जो Autolevel जो सेट हो चुका होगा उधर से हमें रीडिंग देखनी है पच्चीस सौ एम एम। तो हमारा वो खड्डा पूरे प्रॉपर उस लेवल से, उस रेफरेंस पॉइंट से पंद्रह सौ एम एम डाउन हो जाएगा, ठीक है। एक ये हो गया एग्जाम्पल। फिर अगर आपको क्या करना है, आपको कुछ जो रेफरेंस लेवल है उससे 2000 एम एम मतलब 2 मीटर ऊंचा कुछ बनाना है, तो उसका लेवल कैसे देखेंगे हम भाई। तो हमें क्या करना है, हमने रेफरेंस पॉइंट पे Autolevel और रखा, रेफरेंस पॉइंट पे स्टाफ रखा, स्टाफ पे रीडिंग आई हमारी तीन हज़ार, तो हमें जो लेवल चाहिए उस लेवल से दो हज़ार ऊपर चाहिए, तो हमें क्या करना है, उस पर तीन हज़ार माइनस दो हज़ार कर देना है हमें। तो उसमें हमें कितनी रीडिंग दिखनी चाहिए, हमें हज़ार रीडिंग दिखेगी अगर, तो हमारा वो लेवल दो हज़ार पहुंच जाएगा। तो ऐसे हम रीडिंग देखते हैं। तो ये बेसिक हो गया। अब मैं आगे फ्यूचर में इसकी थ्योरेटिकल वीडियो भी लाऊंगा, आपको अच्छे से समझा पाऊँ अगर। तो अभी मैं स्टाफ का आपको थोड़ा बता देता हूँ, स्टाफ को हम कैसे रीड करते हैं। देखो हमारा जो सामने आप स्टाफ देख रहे हो, इसे हम स्टाफ बोलते हैं। ये काफ़ी टाइप का भी आता है, एल्युमिनियम का आता है, वुडन का आता है, और भी, और इसकी लेंथ भी डिपेंड करती है। मतलब ऐसे तो स्टैंडर्ड हम पाँच मीटर का आपको स्टाफ देखने को मिलेगा मोस्टली साइड पे। तो ये इसकी रीडिंग जो सामने आप देख रहे हो, ये सौ एम एम, दो सौ एम एम, तीन सौ एम एम, चार सौ एम एम है, और ये सौ एम एम है। यहाँ से हम ऊपर ये सौ एम एम का दोनों में गैप रहता है, और मिनिमम रीडिंग इसकी कितनी, पाँच एम एम होती है, पाँच एम एम इसमें एक्यूरेसी रहती है। तो ये जहाँ आपको देख रहे हो टेन सेंटीमीटर दिख रहा है ना, वहाँ से हर एक स्टेप पे पाँच दस पाँच दस ऐसे एम एम बढ़ता है। मतलब नीचे वाला जो पोर्शन होगा वो पाँच एम एम होगा, पूरा एक जो बार होगा वो दस एम एम का बार हमेशा रहता है। ये आप चीज़ ध्यान रखना है। ऐसे हम इसको रीड करते हैं कि देखो जो आपका मतलब जैसे समझ रहे हो आप कि ये आ गया हमारा दो सौ एम एम, जीरो टू और ट्वेंटी सेंटीमीटर लिखा है, वो लंबी लाइन, लंबी लाइन के ऊपर छोटी छोटी लाइन है, फिर बीच में एक लंबी लाइन आएगी, मतलब पचास पचास एम एम दो, जो दो बड़े बार हैं उनके बीच सौ एम एम होगा, और एक दोनों बार के बीच बाकियों से एक छोटा बड़ा बार होगा वो पचास एम एम का होगा। मतलब दस बीस तीस चालीस पचास ऐसे हम इसको गिनते हैं। तो मैं आपको गिन के बताता हूँ, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे और ये सौ, मतलब पूरा सौ एम एम का होगा। ऐसे ही चार मीटर आपको देखना होगा। अगर आपको यहाँ दो सौ रीडिंग देख रही है, दो सौ एम एम रीडिंग देखनी है तो आपको ट्वेंटी सेंटीमीटर पे देखना है। अगर दो सौ पाँच रीडिंग देखनी है आपको तो आपको क्या करना है, दो सौ जो ट्वेंटी सेंटीमीटर मैं दिखा देता हूँ, ट्वेंटी सेंटीमीटर के ऊपर जो बार का नीचे वाला पोर्शन है वो दो सौ पाँच एम एम हो गया। तो ऐसी इसकी हम रीडिंग देखते हैं। एक थ्योरेटिकल वीडियो में जरूर इसके लिए बनाऊंगा आपको, जिनको समझ आ गया होगा आई होप अच्छा है।
बाकी देखो अभी जो स्टीरअप का है, हम साइड पे आ चुके हैं, steel बाइंडिंग की जा रही है, अच्छे तरीके से की जा रही है, पूरी सेफ्टी के साथ की जा रही है। लेकिन ध्यान क्या देना है एक सिविल इंजीनियर को, वो मैं आपको बताता हूँ।
तो सामने आप देख रहे हो एक बीम है, कंटिन्यूस बीम है, तो उसमें स्टीरअप डाला जा रहा है। तो सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, जिसमें सिक्स लेग रिंग होती है या एट लेग रिंग होती है, तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है डालने में। जैसे ये देखो, ये रिंग डाल रहा है और इस जो बीम है ये, इसमें ऊपर भी पाँच बार हैं बीस डाया का, नीचे भी पाँच बार हैं, फेस बार हमारा बीस का है, तो काफ़ी हैवी बीम है। ये सबस्टेशन बिल्डिंग है तो इसमें बीम काफ़ी बड़ा दिया है। तो इसमें क्या ध्यान देना है अब जब स-, क्योंकि
कॉन्ट्रैक्टर में अगर आप काम कर रहे हो तो आपको वहाँ सुपरवाइज़र नहीं मिलेगा। मैं ये प्रॉब्लम देखी जाती है जब भी, तो आपको एज जब आप Site Engineer हो तो आपको वहाँ रह के काम करवाना पड़ेगा। एक तो पहले तो आपको मार्किंग करवानी पड़ेगी पूरी एक्यूरेट, क्योंकि जब चेकिंग के दौरान अगर बीम बंद गया और मार्किंग गलत हुई तो इतना बड़ा बीम दोबारा खोल के करना बहुत बड़ी दिक्कत का काम है और एक क्लाइंट कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो आपको रुक के वहाँ मार्किंग करवानी पड़ेगी और दूसरी पूरा रिंग उसको बताना पड़ेगा कि इस बार में इतना रिंग आएगा या सिक्स लाख रिंग। अगर आप वहाँ पे सुपरवाइज़र या फोरमैन अवेलेबल है तो इतनी दिक्कत नहीं आती है, थोड़ा बहुत आपको उसको शेड्यूल दे के समझा के आप काम हो सकते हैं। अगर आप Site Engineer हो वहाँ पे तो काफ़ी आपको उसको बताना पड़ सकता है। तो आप सामने देख रहे हो वो रिंग फंसाना, और इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। अगर बार बहुत ज़्यादा है तो रिंग में काफ़ी ज़्यादा टाइम जाता है। ये देखो सब, सब जगह बीम बांधे जा रहे हैं और सामने आप देख रहे हो। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब मतलब जो हमारा मेन बार होता है और रेस्टिंग बीम होता है तो उसमें क्या आपको ध्यान देना है। जब आप दो आ, मतलब जब एक्स प्लस बन रहा है, मतलब वहाँ से भी बीम आ रहा है और यहाँ से भी, उस चीज़ में आपको क्या ध्यान देना होता है। तो उसमें क्या सबसे बड़ी गलती मैंने देखी जाए देखी है कि साइड पे क्या गलती करते हैं हमारे, जो कंटिन्यूस बीम है उस पर हमारा जो बीम होना चाहिए वो रेस्ट होना चाहिए। मैं आगे आपको दिखाता हूँ कैसे होगा। देखो ये जो हमारा बीम है, ये सामने वाला, ये रेस्टिंग बीम है, मतलब कॉन्टिन्यूस बीम पे, क्योंकि इसका जो लोड है वो उस पर जो मेन बीम है उस पर जाना चाहिए। तो दो बीम हो गए, मतलब एक प्राइमरी बीम हो गया, एक मेन बीम हो गया। तो हमेशा ध्यान देना कि जो आप बीम का रेस्ट करवाओगे वो मेन बीम पे आपका रेस्ट होना चाहिए। और साइड पे सबसे ज़्यादा गलती क्या की जाती है कि जो मतलब जो मेन बीम है वो उसके ऊपर डाल दिया जाता है जो हमारा सेकेंडरी बीम है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल कर देता है और ये स्ट्रक्चर फेल होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। और मैं आपको विजिट करवाता हूँ, अभी दिखाता हूँ कि कैसे कैसे रिंग को डाला जाता है कॉलम के सेक्शन में, क्योंकि एकदम अगर चार बार होंगे ऊपर तो वो कॉलम बांधना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। सामने देख रहे हो, देखो ये जो बीम है ये भी उसके ऊपर पांच बार आने वाले हैं। और अगर एक बार बार का थोड़ा पीछे आगे पीछे होगा, ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर सकता है। तो इससे आपको बचने के लिए आपको साइड पे रहना है, और क्योंकि अगर फोरमैन नहीं है तो आपको पूरा प्रॉपर वे से स्टार्टिंग से ही काम करवाना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी लंबे बीम होते हैं। अगर बड़ी बिल्डिंग है उसमें थोड़ी भी दिक्कत हो गई उसको सही करने में इतना टाइम कंज्यूम होगा, इतनी लेबर कंज्यूम होगी और काफ़ी लॉस हो सकता है आपको। तो ये चीज़ें आपको as a site engineer site पे जाके ध्यान देनी है, बीम भी जब भी आप बंधवाओ। थैंक यू गाइस, आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करो।